नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है टेंथ ऑफ APRIL 2024 और स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला जो टॉप न्यूज़ का आर्टिकल है वो हम नहीं देखेंगे because कि इसमें पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा है। पॉलिटिक्स हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं होती है। चलेंगे हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला हमारा आर्टिकल है सारा के बारे में। सारा के बारे में क्यों न्यूज़ में ये डब्ल्यू एच ओ ने पब्लिक हेल्थ को ध्यान में रखते हुए इसे लॉन्च किया है, इसलिए ये न्यूज़ में है। हम बात कर लेते हैं सारा होता क्या है। सारा चैट बॉक्स है। आपने चैट जीपीटी, गूगल जेमिनी ऐसे नाम सुने होंगे। इसमें क्या होता है, आप अलग अलग क्वेश्चन पूछते हो, प्रॉम्प्ट डालते हो, बदले में आपको आंसर मिल जाता है। ये आंसर काफ़ी एक्यूरेट होता है, ठीक है। अलग अलग जो सोर्स डाले गए उनसे ये आंसर लेके डालती है। सेम चीज़ होगी सारा में। सारा में क्या होगा, आप अपनी हेल्थ से संबंधित कुछ भी क्वेश्चन पूछोगे, ये आपको आंसर दे देगी। ये आंसर काफ़ी अच्छा होगा, काफ़ी एक्यूरेट होगा। क्यों होगा? इसे डब्ल्यू एच ओ ने बनाया तो डब्ल्यू एच ओ की प्रमाणिकता भी है इसमें। गूगल पे आप पूछते हो, गूगल पे भरोसा नहीं होता क्योंकि अलग अलग वेबसाइट होती है, काफ़ी फेक न्यूज़ भी होती है। तो ये सारा है, ये ए आई बेस एक सॉफ्टवेयर है। ऐसा नहीं कि इसमें पुराना डेटा होगा, नहीं, इसमें रियल टाइम डेटा भी अपडेट किया जाएगा। रियल टाइम आज की स्थिति में क्या चल रहा है वो है, because ये जेनरेटिव ए आई पे काम करती है। जेनरेटिव ए आई क्या होता है, ये रियल टाइम डेटा प्रोवाइड करने का काम करता है जेनरेटिव ए आई। ये ट्वेंटी फोर बाई सेवन काम करेगा, चौबीस घंटे आप कभी भी पूछ सकते हो, वो काम करेगा। साथ ही साथ आपकी हेल्थ से रिलेटेड आपकी हैबिट्स क्या है, मतलब आपकी स्वास्थ्य संबंधित आदतें क्या, उनके बारे में बताएगा, आपकी मेंटल हेल्थ के बारे में बताएगा, और भी स्वास्थ्य संबंधित जो भी मुद्दे हैं उनके बारे में बताएगा, लोगों के स्वास्थ्य और कल्याण के लिए लोगों को अवेयर करेगा, उनको जागरूक करने का भी काम करेगा, और लोगों की जो स्वास्थ्य होती है उनसे संबंधित जो अधिकार है उसके लिए एक अलग से उपकरण मिल जाएगा, एक टूल मिल जाएगा, लोग अपने जो हेल्थ राइट्स होते हैं उनको प्रोटेक्ट कर सके, इसके लिए अलग से एक टूल भी बनाया मिल जाएगा। ये जेनरेटिव एआई हमने देख लिया और सटीकता से जानकारी देगा, और इसकी जानकारी है वो रियल टाइम आधारित होगी, क्योंकि रियल टाइम होने से क्या होगा, आपको डेटा है ना वो अपडेटेड डेटा मिल जाएगा। साथ ही साथ में इसमें ह्यूमन टच भी डाला गया है, मानव स्पर्श डाला गया है, इसलिए जो मानव किस प्रकार से सोचता है उसके बारे में भी ये सोचेगा। क्योंकि आप मेंटल हेल्थ के बारे में पूछोगे तो अब मेंटल हेल्थ है वो इंसान आपके बारे में बेहतर बता सकता है, तो इसमें ह्यूमन टच भी डाला गया है ताकि जो जानकारी हो वो काफ़ी ह्यूमन बिहेवियर को बता सके। और इसके अलावा और भी इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि जैसे क्या है, कुछ ऐसी बीमारियां होती है वो है ना समय से पूर्व मृत्यु का कारण बन सकती है, जैसे कि कैंसर है, कोई हार्ट डिजीज़ है, ठीक है, ये सारी जो बीमारी होती है वो आपके समय से पहले मृत्यु का कारण बन सकती है। तो इनके बारे में भी ये लोगों को अवेयर करेगा, लोगों को जागरूकता देगा ताकि लोगों को पता चले इनसे कैसे निपटना है। आपकी कुछ आदतें हैं जैसे कि तंबाकू सेवन है, ड्रग्स है, वैसी कुछ आदतें, तो उसको छुड़ाने में भी ये हेल्प करेगा। तो इसके एडवांस काफ़ी फीचर है, काफ़ी बड़ा ये हेल्पफुल हो सकता है। इसका फुल फॉर्म है smart A I resources assistant for health, ये इसका फुल फॉर्म है और इसे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा तैयार किया गया है। डब्ल्यू एच ओ के बारे में बात करें तो डब्ल्यू एच ओ जिसकी स्थापना सात APRIL उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी। 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। 194, एक सौ चौरानवे इसके मेंबर है। इसकी गवर्निंग बॉडी कौन सी है? वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है, ये इसकी गवर्निंग बॉडी है जो इससे संबंधित सारे काम देखते हैं। गवर्निंग बॉडी मतलब इसको गवर्न करने का काम करते हैं। ये यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है, यानी कि यूनाइटेड नेशन की इसे मेंबरशिप मिल चुकी है और इसने काफ़ी अच्छा भूमिका भी निभाई निभाई थी कोविड के टाइम में, तो इसका जो रोल है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो इलेक्शन सिंबल के बारे में। न्यूज़ में क्यों हम नहीं देखेंगे, हम बात कर लेते हैं इलेक्शन सिंबल यानी चुनाव चिन्ह के बारे में। सबसे पहले चुनाव चिन्ह आवंटित कौन करता है, इनका वितरण कौन करता है। एक नियम बनाया गया, एक रूल बनाया गया है, चुनाव चिन्ह आरक्षण आवंटन आदेश 1968। ये जो आदेश है ना, ये देख लो इंग्लिश मीडियम, ये election symbol reservation and allotment order 1968, 1968 का ये ऑर्डर है। इसके अनुसार इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो चुनाव चिन्ह का वितरण करने का काम करेगी। चुनाव चिन्ह को वितरण कौन करेगा? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा चुनाव चिन्ह को वितरित करने का काम किया जाएगा। ये चुनाव चिन्ह कैसे वितरित करेगा इसके बारे में है ना पूरा रूल बुक में लिखा गया किस प्रकार से चुनाव चिन्ह का वितरण होगा। क्या होता है, दो प्रकार की पार्टी होती है, एक नेशनल या स्टेट रिकॉग्नाइज पार्टी, पहचानित की हुई पार्टी होती है, रिकॉग्नाइज पार्टी होती है नेशनल या स्टेट। दूसरी होती है अनरिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी। रिकॉग्नाइज कौन सी होती है? जिन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा पहचान दी गई हो, रिकॉग्नाइज किया गया हो। इसके लिए क्या कंडीशन है? इसके लिए लास्ट जो इलेक्शन हुआ था उसमें आपको कुछ वोट प्राप्त करने होते हैं। अलग अलग टर्म्स एंड कंडीशन है, स्टेट के लिए अलग है और नेशनल के लिए अलग है। आपको स्टेट पॉलिटिकल पार्टी बनानी है उसके लिए कुछ अलग कंडीशन है और नेशनल पॉलिटिकल पार्टी के लिए कुछ अलग कंडीशन। इसको आप फुलफिल करते हो तो आप ये पॉलिटिकल पार्टी बन सकते हो। इसे कहा जाता है रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी। फिर होती है अनरिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी, ऐसी होती है जिन्हें पहचान नहीं मिली है। तो अब जो रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी होती है इसके लिए कुछ नियम है। क्या नियम है? इसको अगर इलेक्शन जो सिंबल चाहिए होते हैं वो फिक्स होते हैं, इनको एक बार दे दिए गई, जैसे बीजेपी है उसको कमल का फूल का जो सिंबल है वो दे दिया गया। अब एक बार मिल गया ना, तो अगर ये कहीं से भी पार्टी चुनाव लड़ेगी, जैसे कि किसी और राज्य से लड़ रही है, विधानसभा का चुनाव लड़ रही है, लोकसभा का चुनाव लड़ रही है, ये कहीं से भी लड़ रही है, इसका जो चुनाव चिन्ह फिक्स है वो कमल ही रहेगा, कहीं से भी चाहे चुनाव लड़े। जैसे कांग्रेस का हाथ है तो वो हाथ ही फिक्स रहेगा। कुछ ऐसी पार्टियां होती है जैसे कि अनरिकॉग्नाइज पार्टी होती है, इनके चुनाव चिन्ह अलग अलग हो सकते हैं। अब इनको कैसे, जैसे कि बड़ी पार्टी है उनकी तो चुनाव चिन्ह फिक्स है, ठीक है, एक बार दे दिया वो फिक्स ही रहेगा। अभी जो अनरिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी होती है इनको चुनाव चिन्ह कौन देता है? इनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा दिए जाते हैं। अलग अलग इनके पास में, इलेक्शन कमीशन के पास में अलग अलग चुनाव चिन्ह है, ये इनको आवंटित किया जाता है। ये जो पार्टी है कोई और चुनाव चिन्ह की डिमांड भी कर सकती है इनके अकॉर्डिंग। जैसे कि आम आदमी पार्टी है उनको झाड़ू चाहिए, ठीक है, तो वो तीन चुनाव चिन्ह है ना वो भेजेगी इलेक्शन कमीशन के ऑफ जो इंडिया है उनके पास में भेजेगी कि हमारे तीन चुनाव चिन्ह है ये हमें दे दो, ए बी सी ए, इनमें से एक हमें दे दो। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया देखेगी पहले, पहले इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही, कोई इसका विरोध न कर रहा हो, क्योंकि ये धार्मिक नहीं होनी चाहिए, यानी कि धर्म का कोई चुनाव चिन्ह वो नहीं होना चाहिए, साथ ही इसी पे किसी और का ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए। अगर ये सारी टर्म्स एंड कंडीशन पूरी हो जाती है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तीनों में से कोई एक जो चुनाव चिन्ह है वो आम आदमी पार्टी को दे देगा। इस प्रकार का काम होता है। समाजवादी पार्टी को साइकिल चाहिए थी तो इलेक्शन कमीशन ने उनको दे दी, क्योंकि सारी चीज़ें देखी कोई दिक्कत नहीं थी तो उनको साइकिल गिफ्ट कर दी कि आपका जो चुनाव चिन्ह है वो साइकिल होगी। ठीक है, ये तय किया जाता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। अब कोई बड़ी पार्टी जैसे शिवसेना है, शिवसेना में विभाजन हो गया तो इनका चुनाव चिन्ह था धनुष था। अब ये धनुष किसके पास में जाएगा, ठीक है, ये कौन तय करेगा, ये भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा तय किया जाएगा कि कौन सी चुनाव पार्टी के पास में कौन सा सिंबल, जो पार्टी उसका विभाजन हो गया तो उसका जो सिंबल है वो किसके पास में जाएगा, ये भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा तय किया जाएगा। तो इस प्रकार से चुनाव चिन्ह का वितरण होता है। इसमें कई सारी चीज़ें फॉलो की जाती है, वो नेशनल पार्टी है या स्टेट पार्टी है वो किस प्रकार से काम कर रही है, ठीक है, उस आधार पर सारा चुनाव चिन्ह का वितरण किया जाता है, कितने उनको वोट मिले, ये सारी चीज़ें देखी जाती है। फिर जो स्टेट जो पार्टी है, मतलब जो फ्री पार्टी, मतलब कि जिसे पहचान नहीं मिली है, अनरिकॉग्नाइज पार्टी है, उनको एक बार चुनाव चिन्ह वितरित कर दिया गया। अगर भविष्य में एक बार चुनाव वितरित कर दिया, वो चुनाव लड़ ली, अब हारी जीती वो बात तो अलग है, चुनाव खत्म हो तो ये जो चुनाव चिन्ह था वो फ्री हो जाएगा। किसी पार्टी को ये चुनाव चिन्ह दिया गया, अगर ये हारी जीती अलग हो गया, चुनाव खत्म होते ये ए फ्री हो जाएगा, भविष्य में ये किसी और को भी दिया जा सकता है, भविष्य में इसको भी दिया जा सकता है। ये चीज़ें होती चुनाव के बाद में। जो अनरिकॉग्नाइज पार्टी है उनको जो चुनाव चिन्ह होते हैं वो रिजर्व नहीं होते हैं, एक बार चुनाव होते ही वो फ्री हो जाते हैं, वापस किसी और को भी दिए जा सकते हैं। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था इलेक्शन सिंबल या चुनाव चिन्हों के बारे में। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व एसपीआर के बारे में। सबसे पहले ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है कि strategic petroleum reserve limited company है, उनके द्वारा एक बिड लगाई जा रही है कि आप है ना स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व में आप जाके बिडिंग में भाग ले सकते हो, ऑक्शन में भाग ले सकते हो, ये इसलिए न्यूज़ में। तो हम बात कर लेते हैं स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व के बारे में। क्या हुआ है अभी भारत में है ना, ये है भारत में, भारत में अभी तीन एसपीआर बने हुए हैं ऑलरेडी, तीन जगह है वो एसपीआर है, स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व बने हुए। कहाँ कहाँ बने हुए? एक तो विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में ऑलरेडी भारत के पास में स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व बना हुआ है। फिर कहाँ है? फिर है मैंगलोर कर्नाटक में, फिर पदूर कर्नाटक में, तीन जगह भारत में स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व ऑलरेडी है। अब भारत का टारगेट क्या है? भारत का टारगेट है स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व है उसे और बढ़ाया जाए। अभी भारत के पास में दस दिनों का पेट्रोलियम रिजर्व है, इसे भारत और भी बढ़ाना चाहता है। इसके लिए क्या किया जा रहा है? इसके लिए भारत है ना प्राइवेट कंपनी को आमंत्रित कर रहा है कि आप आके इसमें इन्वेस्ट करो। अब प्राइवेट कंपनी इसमें क्यों इन्वेस्ट करेगी? प्राइवेट कंपनी इसलिए इन्वेस्ट करेगी कि अगर यहाँ पर स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व है, यानी कि इसमें कच्चा तेल है, अब ये प्राइवेट कंपनी अलग अलग रिफाइनरी को ये कच्चा तेल है वो एक्सपोर्ट करेगी, जिससे इनको प्रॉफिट होगा। लेकिन आपातकालीन स्थिति में है ना, इस पे जो अधिकार होगा वो इंडियन गवर्नमेंट का होगा, ऐसा रूल्स में लिखा गया है, इसलिए प्राइवेट कंपनी भी इसमें इन्वेस्ट कर रही है।
अभी कहाँ कहाँ प्रस्तावित किया गया है, कहाँ कहाँ ये खुलेगा, तो एक खुलेगा ये है ना ओडिशा में, चांदीकोल रीजन है ओडिशा का, ठीक है, यहाँ पर ये खोलेगा। कितना टन है ये आपको याद नहीं रखना। तो एक तो खुलेगा चांदीकोल में, लोकेशन पता होनी चाहिए। दूसरा पदूर में, पदूर में ऑलरेडी एक अवेलेबल है, ठीक है जी, एक और पदूर में खोलने का प्रस्ताव रखा गया है, तो दो ये खोलने का प्रस्ताव रखा गया। एसपीआर में जो ऑयल होता है उनको स्टोर करके रखा जाता है, जो कच्चा ऑयल होता है, क्रूड ऑयल होता है, उनको स्टोर करके रखा जाता है। क्यों रखा जाता है, क्या उद्देश्य है इसका? इसका उद्देश्य साफ है कि आपातकालीन स्थिति में ऐसी स्थिति आ जाए जब भारत है वो किसी और देश से तेल को इम्पोर्ट नहीं कर पाए, जो ऑयल है हमारी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए ऑयल काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अब इसको जो एक्सपोर्ट कर नहीं पाए, इंपोर्ट कर नहीं पाए, ठीक है, किसी और देश से इंपोर्ट नहीं कर पाए क्योंकि आपातकालीन स्थिति आएगी, या तो युद्ध हो गया है या फिर कोविड जैसी कोई बीमारी आ गई जिससे इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद हो गए, तो अब इंपोर्ट कर नहीं पाएगा, तो हमारी है ना एनर्जी सिक्योरिटी कैसे इंश्योर होगी। इसे इंश्योर करने के लिए कुछ स्टोर होने चाहिए ताकि अगर ऐसी आपातकालीन स्थिति आ जाए तो उसे संभाला जा सके। इसलिए इन तेल को है ना संग्रहित किया जाएगा, अलग अलग जगहों पर स्टोर करके रखा जाता है ताकि भविष्य में इनकी जगह ऐसी स्थिति भी आ जाए तो यहाँ से यूज कर सकते हैं। तो अभी की भारत के पास में ना अगर आपातकालीन स्थिति आ जाए तो भारत के पास में दस दिनों का तेल है वो है। अगर आपातकालीन स्थिति आ जाए तो भारत दस दिनों तक काम चला सकता है, ऐसी स्थिति में भारत है। भारत इसे बढ़ाना चाहता है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है ना, एक संस्था है, उसमें अगर आपको मेंबर बनना है तो उसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है। क्या टर्म्स एंड कंडीशन है इसके अकॉर्डिंग, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के अकॉर्डिंग अगर किसी देश के पास में नब्बे दिन का पेट्रोलियम रिजर्व है तो वो इसका मेंबर बन सकता है। तो आपातकालीन स्थिति में इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के अकॉर्डिंग नब्बे दिन का पेट्रोलियम रिजर्व होना अनिवार्य है। भारत के पास अभी कितना है, दस दिनों का, इसे बढ़ाकर भारत को और आगे लेके जाना है, ये भारत का टारगेट है। तो ये अलग अलग जगह खोलने के लिए प्रस्ताव रखा गया है, यहाँ पर खोला जाएगा। कहाँ पर रखा गया हमने देख लिया है, एक तो पद्दूर है, एक उड़ीसा में चित्त जो मंगलूर है ये उड़ीसा में, ये देख लो लोकेशन आपको पता होनी, चांदीकोल रीजन है, वहाँ पर खोलने का प्रस्ताव रखा गया है। फिर आपको कितने पैसे इसमें खर्च आएगा ये नहीं है। पहला जो हमारे थे ना वो पब्लिक मॉडल, वहाँ पर गवर्नमेंट ने खर्च किया था। इससे पहले जो हमने बनाए रखे तीन बना रखे, वहाँ पर गवर्नमेंट ने खर्च किया था। लेकिन अभी जो होंगे वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे आधारित हो गए, यानी कि प्राइवेट सेक्टर भी इसमें खर्चा करेगा और पब्लिक सेक्टर भी इसमें खर्चा करेगा, दोनों मिलकर इसे बनाने का काम करेगा। अब ये कितना खर्चा आएगा ये सारी चीज़ें आपको पता नहीं होनी चाहिए, कितना इसे कितने टन बनाया जाएगा ये सारी चीज़ें भी पता रखने की आवश्यकता है नहीं, पर आपको इतना पता होना चाहिए ये सारी चीज़ें होती क्या है। इसमें बीडिंग लगाया जाएगा। फिर आई ए पी आर, हमने बात करें कंपनी के बारे में, इस कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए आपको कि ये कंपनी है भारत की, और जो ऑयल से संबंधित जो कंपनी है वो इसमें इन्वेस्ट करके इसे तैयार किया करेगा। फिर इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में पता होना चाहिए, ये क्या करती है, ये ऑयल को सिक्योर करने का काम करती है और इसके अकॉर्डिंग किसी भी देश के पास में नब्बे दिन का है वो ऑयल होना चाहिए ताकि उसको स्थिति जो इमरजेंसी की स्थिति आ जाए वहाँ पर ये काम चला सके। तो ये हमारा पूरा एस पी आर से संबंधित आर्टिकल हो गया। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है ये कुछ दे रखे हैं न्यूज़ में, न्यूज़ में रोमानिया न्यूज़ में, ठीक है, पहले से न्यूज़ में रोमानिया है। क्यों न्यूज़ में रोमानिया? रोमानिया इसलिए न्यूज़ में है कि अभी क्या हुआ है कि रोमानिया में है ना कुछ चीज़ें खोजी गई, तो न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। हम बात कर लेते हैं रोमानिया की लोकेशन के बारे में। ये है रोमानिया, इसकी नेबरिंग कंट्री कौन कौन सी? यूक्रेन है, ऊपर देखो यूक्रेन, फिर माल्डोवा, ये आपको नेबरिंग कंट्री पता हो, फिर बुल्गारिया है, फिर सर्बिया है, हंगरी है, ये इसकी नेबरिंग कंट्री है। कुछ ये और न्यूज़ में दे रखे शॉर्ट न्यूज़ में, इसको भी आप पढ़ सकते हो। ये रोमानिया के बारे में था। ब्लैक सी से इसकी बाउंड्री लगती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ का टेम्परेचर कैसा है? समशीतोष्ण प्रकार का टेम्परेचर है, यानी कि थोड़ा ठंडा भी है थोड़ा गर्म भी है, इस प्रकार का टेम्परेचर है यहाँ पर। तो ये यहाँ पर डेन्यूब रिवर है, टिंजा है, कुछ रिवर है, कुछ इंपॉर्टेंट माउंटेन है, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए रोमानिया के बारे में। ये प्लेस है न्यूज़ में, न्यूज़ में काफ़ी इंपॉर्टेंट था इसलिए देख लिया हमने। फिर बात करते हैं अहोबिलम के बारे में। ये क्यों न्यूज़ में अहोबिलम? अहोबिलम न्यूज़ तो क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं कि यहाँ पे जो मंदिर पे टूरिस्ट वगैरह जाते हैं उन पे कुछ प्रतिबंध लगा दिए गए, इसलिए न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हम बात कर लेते हैं अहोबिलम के बारे में। अहोबिलम क्या है? अहोबिलम एक जगह है। कहाँ पर है ये अहोबिलम जगह? ये है भारत का मैप, यहाँ पर ये है आंध्र प्रदेश, ये है ईस्टर्न घाट, ठीक है। आंध्र प्रदेश में एक जगह है, लोक मतलब जिला है, जिले का नाम है कुरनूल डिस्ट्रिक्ट। आंध्र प्रदेश में कुरनूल जिला है, ठीक है। यहाँ पर ये लोकेशन है, क्या लोकेटेड है, क्या? अहोबिलम। अहोबिलम कहाँ लोकेटेड है? ईस्टर्न घाट में कुरनूल डिस्ट्रिक्ट है आंध्र प्रदेश पर, वहाँ पर लोकेटेड है। यहाँ पर नल्लामल्ला जो माउंटेन है, नल्लामल्ला फॉरेस्ट है, वो पर लोकेटेड है, ठीक है। ये नल्लामल्ला फॉरेस्ट है, वहाँ पर ये लोकेटेड है, चेन्नई से 400 किलोमीटर दूर। तो इसकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, लोकेशन कहाँ है अहोबिलम की? अहोबिलम की आंध्र प्रदेश की कुरनूल डिस्ट्रिक्ट। फॉरेस्ट कौन सा है? फॉरेस्ट आपको पता होना चाहिए कि नल्लामल्ला फॉरेस्ट है, वहाँ पर ये लोकेटेड है। तो ये चीज़ें हम देख ली अहोबिलम के बारे में। तो अब ये है क्या, ये जगह फेमस क्यों है? ये जगह फेमस इसलिए है कि यहाँ पर भगवान नरसिंह का मंदिर है। भगवान नरसिंह के बारे में आपने सुना होगा, प्रहलाद भी भगवान और नरसिंह की स्टोरी सुनी होगी। नरसिंह भगवान है वो भगवान विष्णु का अवतार है। भगवान विष्णु ने हिरण्यकश्यप से प्रहलाद को बचाने के लिए अवतार लिया था, नरसिंह भगवान के रूप में अवतार लिया था और हिरण्यकश्यप का वध किया था और प्रहलाद को बचाया था। इसलिए यहाँ पर भगवान विष्णु के पांच मंदिर है। कौन कौन से पांच मंदिर है? ज्वाला नरसिम्हा मंदिर है, अहोबिला मंदिर है, मल्लोला क्रोधा मंदिर है, फिर भार्गव नरसिम्हा मंदिर है, योगा नरसिम्हा, छत्र नरसिम्हा या पावना नरसिम्हा मंदिर। ये पांच मंदिर यहाँ पर बने हुए। इनके पास में भगवान प्रहलाद का भी मंदिर है, प्रहलाद का भी इसके पास में ही मंदिर बना हुआ है। तो ये अहोबिलम जगह यहाँ पर जगह फेमस क्यों है? जगह फेमस इसलिए कि भगवान मंदिर, भगवान नरसिंह के पांच मंदिर यहाँ पर बने हुए, प्रहलाद भगवान का भी मंदिर है। ये जो पहले से इसके बारे में काफ़ी जगह वर्णन मिलता है। किस किस में मिलता है? काफ़ी सारे जो हमारे पुराण है उनके बारे में मिलता है, जैसे कि महाभारत है और भी कई सारे पुराण है ना, ठीक है, पद्म पुराण है, ब्रह्म पुराण है, विष्णु पुराण है, ठीक है, इन सब में भी इसके बारे में वर्णन मिल जाता है कि यहाँ पर ये मंदिर लोकेटेड है, उसमें भगवान विष्णु की पूजा होती है। इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि सिंगवेल कुंड्रम, नव नरसिम्हा क्षेत्रम, गरुड़ादि, गरुड़चलम, गरुड़ क्षेत्रम, इन सब नामों से भी जाना जा सकता है। हिस्टोरिक इंपॉर्टेंस हमने देख लिया, ऐतिहासिक महत्व इसका देख लिया है कि यहाँ पर भगवान विष्णु ने नरसिंह रूप में अवतार लिया था और हिरण्यकश्यप का वध किया था। साथ में जो महालक्ष्मी यानी कि लक्ष्मी माता जी, इन्होंने भी सेनुजू लक्ष्मी के नाम अवतार लिया था, रूप में अवतार लिया था और भगवान विष्णु से इन्होंने विवाह किया था। तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए।
ठीक है जी। फिर भगवान विष्णु के जो <clears throat> फॉलोवर होते हैं, भगवान विष्णु को जो पूजा करते हैं, मानते हैं, भक्त होते हैं, उनको अलवर कहा जाता है। तो एक अलवर थे जिनका नाम है थिरुमिग्नि अलवर था। इन्होंने एक बुक लिखी थी, इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था दस परशुराम। ये ग्रंथ का नाम आपको पता होना चाहिए। इसमें मैं भी वर्णन किया। ये जो ग्रंथ है आठवीं जो शताब्दी थी, एट्थ सेंचुरी, उसमें लिखा गया था ये ग्रंथ एट्थ सेंचुरी में। इसमें भी भगवान जो विष्णु है इनके बारे में और इस अवतार के बारे में वर्णन है। साथ ही साथ में यहाँ पल्लव राजवंश है, इनके बारे में भी, चालुक्य राजवंश है, इनके बारे में भी वर्णन मिलता है कि यहाँ पर इन्होंने कुछ काम किया था। ये केफियात, अब केफियात क्या होता है? केफियात होता है, देखो लोकल वहाँ पे रीजन होता है, जो तेलुगु के आसपास का रीजन है, वहाँ पर केफियात एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है, वहाँ पर राजनीति के बारे में, सामाजिक बारे में, धार्मिक बारे में पता चलता है। तो कर्नल मैकंजी थे ना, इन्होंने केफियात को प्रमोट किया था और केफियात में इस सब के बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की थी। तो ये पूरा आर्टिकल था अहोबिलम के बारे में। तो अहोबिलम क्यों फेमस है? अहोबिलम एक जगह है जहाँ पर भगवान विष्णु का मंदिर है, भगवान विष्णु के नरसिंह अवतार का मंदिर है। पांच मंदिर अलग अलग प्रकार से बने हुए हैं, इनको अलग अलग नाम से जाना जाता है। इस ऐतिहासिक महत्व इसका देख लिया कि भगवान विष्णु ने अवतार लिया था और हिरण्यकश्यप का वध किया था, और माता विष्णु लक्ष्मी माता जी इन्होंने भी अवतार लिया था और भगवान विष्णु से इन्होंने विवाह किया था। फिर अलग अलग जगह इनका वर्णन मिल जाता है। फिर केफियार क्या होता है हमने वो देख लिया, साथ में अलवर क्या होता है वो देख लिया। तो ये पूरा आर्टिकल अहोबिलम के बारे में था। अब बात कर लेते हैं परुतोष रेडियो टेलीस्कोपी के बारे में। क्यों न्यूज़ में है, न्यूज़ खास है नहीं, हम बात कर लेते हैं परुतोष रेडियो टेलीस्कोपी के बारे में। बिग बैंग थ्योरी के बारे में आप सबने पता होगा कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे होती, ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे होती, इससे संबंधित है बिग बैंग थ्योरी। अब बिग बैंग थ्योरी में है ना, अलग अलग देश है, इसका पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि दरअसल ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई थी, ये बिग बैंग थ्योरी, उसके बाद में पूरी घटना कैसी होती थी, इसके लिए अलग अलग देश है वो रेडियो टेलीस्कोपी लॉन्च करे, अपने अपने रेडियो टेलीस्कोपी लॉन्च कर रही। इसी श्रेणी में भारत ने अपना रेडियो टेलीस्कोपी लॉन्च कर रहा है, उसका नाम है प्रत्युष। इसे लॉन्च किया जाएगा। ये कहाँ जाएगा? पहले अर्थ के ऑर्बिट में जाएगा, उसके बाद में इसे मून के ऑर्बिट में भेजा जाएगा। ठीक है, पहले अर्थ के ऑर्बिट में होगा, फिर भेजा जाएगा मून के ऑर्बिट में। मून के ऑर्बिट में क्या जाके क्या करेगा? मून के ऑर्बिट में जाके पता करेगा किस प्रकार से अर्थ की उत्पत्ति हुई है, किस प्रकार से जो प्लेनेट है, ब्रह्मांड है, उनकी उत्पत्ति हुई थी, फिर स्टार का फॉर्मेशन कैसे होता है, इन सब के बारे में पता करेगा। कैसे पता करेगा कि देखो अलग अलग एज थी, पहले बिग बैंग हुई, उसके बाद में कुछ टाइम तक डार्क एज था, कुछ भी नहीं था, पूरा पृथ्वी गर्म थी, कुछ पता ही नहीं चला क्या था। उसके बाद में धीरे धीरे क्या हुआ, आयनीकरण हुआ, यानी आयन बनना स्टार्ट हुई, हाइड्रोजन बना, हीलियम बना, ठीक है, ये आयन बनना स्टार्ट हुए। उसके बाद में स्टार का फॉर्मेशन हुआ, ये हाइड्रोजन हीलियम बने, इससे क्या हुई, एनर्जी जनरेट हुई, तो स्टार का फॉर्मेशन हुआ। ये ब्लैक एज से जो ये <coughs> हाइड्रोजन बन, सो ब्लैक एज था ना, फिर डार्क एज, डार्क एज से जो स्टार बनने का फॉर्मेशन है इसे कॉस्मिक पीरियड कहा जाता है। यानी कि पहले था डार्क एज, डार्क एज जैसे स्टार का फॉर्मेशन हुआ अलग अलग प्रकार से, इसे कहा जाता है कॉस्मिक पीरियड। तो आपको कॉस्मिक पीरियड के बारे में पता होना चाहिए। पहले था डार्क एज, ठीक है, पहले बिग बैंग हुआ, उसके बाद में डार्क एज बना, डार्क एज के बाद में क्या हुआ, आयनकरण बना हुआ, आयनिजाइ आयनाइजेशन यानी आयनीकरण स्टार्ट हुआ, अलग अलग प्रकार के आयन बने, हाइड्रोजन बना, हीलियम बना, हाइड्रोजन और हीलियम से क्या बना, स्टार बने, ठीक है, स्टार के पास में एनर्जी है, स्टार बने। ये जो प्रोसेस है इसको कहा जाता है कॉस्मिक एज। कॉस्मिक एज यानी डार्क एज से स्टार फॉर्मेशन की जो पूरी गतिविधियां इसको कॉस्मिक एज कहा जाता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो इसमें जो कॉस्मिक एज में है ना, अलग अलग प्रकार की एनर्जी जनरेट होगी। तो ये प्रत्युष है ना, ये इस एनर्जी को इकट्ठा करेगा और पता लगाएगा, इसका अध्ययन करेगा किस प्रकार से ये एनर्जी आ रही है और किस प्रकार से इसका पूरा प्रोसेस हुआ है। तो इसमें हेल्प क्या होगी, मदद क्या मिलेगी, लाभ क्या होगा, लाभ पूरे ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में पता चलेगा, अर्थ के इंटीरियर में क्या है वो पता चलेगा, अर्थ की उत्पत्ति के बारे में पता चलेगा। तो ये सारी इससे बेनिफिट होंगे। तो ये प्रत्युष के बारे में मैंने बात करी। ये देखो यहाँ पे कॉस्मिक डॉन है, आयनीकरण स्टार्ट हुआ, हाइड्रोजन हीलियम बने, ब्रह्मांड में आयनाइजेशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ, फिर अलग अलग दूरबीन यहाँ पे भेजी जाएगी, ये सारी चीज़ें हुई। और इसमें अलग अलग दूरबीन भेजी जाएगी, इसमें कुछ और चीज़ें भी डाली जाएगी, पेलोड वगैरह डाले जाएंगी, जिससे सारी चीज़ें पता चल सके। ये तो सबने देख लिया। अब कुछ चीज़ें है ना वो भी आपको पता होनी चाहिए। क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, इस प्रकार के कुछ और मिशन भी है जो इसके बारे में पता लगा रहे हैं, जैसे बिग बैंग के बारे में पता लगा रहे हैं। एक है lunar surface electromagnetic experiment, Lucy night mission है, ये किसका है, ये ब्रेकली और नासा का मिशन है। तो ये आपको पता होना चाहिए लूनर सरफेस मिशन है वो किसका है, लूसी मिशन किसका है, ये ब्रेकली और नासा का मिशन है। ऐसी ऐसी यूरोपियन स्पेस एजेंसी का एक मिशन है आर्ग्यूनोट, ये आर्ग्यूनोट ये किसका मिशन है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है, जिसे 2030 में लॉन्च किया जाएगा। सेम टू सेम चाइना का भी एक मिशन है जो 2026 में लॉन्च किया जाएगा। तो ये अलग अलग चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था प्रत्युष रेडियो टेलीस्कोपी के बारे में। आपको पता होना चाहिए प्रत्युष रेडियो टेलीस्कोपी जो बिग बैंग थ्योरी के बाद में स्टार फॉर्मेशन उनके बारे में पता लगाने के लिए भारत का एक मिशन है। इसे किसने रेडी किया है, इसे रेडी किया है इसरो ने, इसकी हेल्प की है। और रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट है, रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा इसे तैयार किया गया है। रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट बेंगलुरु में स्थित है, इसके द्वारा फंड इसमें इसरो ने किया है। क्या काम करेगा, ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में पता चले करेगा, अलग अलग पेलोड वगैरह डाले गए। तो ये पूरा आर्टिकल था प्रत्युष रेडियो टेलीस्कोपी के बारे में। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.